Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ तीन रेसिपी जिसे हम फास्ट में बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं और ये रेसिपी हम ट्राई करने वाले हैं प्रीमिक्स के साथ में। ये प्रीमिक्स रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपने टिप्स एंड ट्रिक्स के वीडियो में शेयर की है, जो इससे प्रीवियस मेरा वीडियो गया है। आज के वीडियो में मैं तीन रेसिपी शेयर करूँगी। जो फ्रेंड मेरे नए हैं, मेरे चैनल पर पहले से नहीं हैं, उनके लिए मैं प्रीमिक्स की रेसिपी वीडियो के एंड में डाल दूंगी, तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं व्रत के लिए तीन बहुत ही बेहतरीन रेसिपी। इन तीनों रेसिपी बनाने के लिए मैं ये प्रीमिक्स यूज़ कर रही हूँ जो लगभग एक कप के अराउंड है। फिर भी मैं आपको एक बार नाप के दिखा देती हूँ। तो ये पूरा प्रीमिक्स लगभग एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा है। यहाँ पर इस तरह से मेज़र करके मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इसमें हमने दही ऐड करनी है। तो दही जितना आप ले रहे हैं ये मिक्सचर, उतना ही क्वांटिटी में आपको दही ऐड करनी है, तभी परफेक्ट बैटर्स का बनेगा। क्योंकि व्रत के दिन है, हम बेकिंग सोडा, इनो कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, जस्ट दही से ही ये बैटर सॉफ्ट होगा और फूलेगा भी। तो यहाँ पर मैंने लगभग हाफ कप ये दही और उसमें हाफ मैंने पानी डाला है, क्योंकि ये दही काफ़ी खट्टी थी तो मैं इसका यूज़ में कर रही हूँ। अगर आपकी दही मीठी है तो आप पूरा एक कप लेकर इसका बैटर बना सकते हैं और इसमें लगभग इतना ही लगने वाला है। तो यहाँ पर आप देखेंगे थोड़ा-थोड़ा करके मैं डाल रही हूँ। शुरू-शुरू में बैटर थोड़ा सा रनी लग रहा है और अभी भी मेरे पास दही पूरी बची हुई है। तो इसको थोड़ा सा जब आप मिक्स करेंगे तो इसमें जो इंग्रेडिएंट है वो पानी बहुत सोखते हैं, तो इसलिए इसमें दही आप धीरे-धीरे करके फेंटें, मिक्स करें ताकि गुठलियाँ नहीं बने। और आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट सारी दही इसमें चली गई है, थोड़ी सी मेरे पास बची है वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और ये हमारा बैटर अभी भी काफ़ी थिक है। तो इस तरह से इसको मिक्स करके हम छोड़ देंगे। इस बैटर को आप जितना लंबा छोड़ेंगे उतना ज़्यादा अच्छा ये बनने वाला है। तो मैं इसको लगभग आधा घंटे के लिए छोड़ूंगी इसी तरह से। और तब तक मैं थोड़ी सी प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो जो मेरी दो रेसिपीज़ में बनने वाली हैं उसमें कुछ वेजिटेबल्स भी जाने वाली हैं, तो मैं सिर्फ इसमें लौकी का यूज़ कर रही हूँ। आप अगर पोटैटो, कैरेट या कुछ और चीज़ें ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप चॉप करके रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जस्ट मैंने ये मीडियम साइज़ की लौकी का एक पीस लिया है और इसको मैं अच्छे से ग्रेट कर लूँगी वॉश करने के बाद, और पतला वाला ग्रेटर यूज़ करेंगे ताकि इसके बहुत बड़े चंक्स नहीं दिखें। इस रेसिपी में आप बॉईल करके आलू ग्रेट करके डाल सकते हैं और साथ ही आप खूब सारी गाजर डाल सकते हैं। जो सब्जियां आप खा सकते हैं व्रत में वो आप इसमें सारी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने ये बारीक बारीक ग्रेट कर लिया है।
इसके साथ ही मैं थोड़ी सी चिली चॉप करूँगी और थोड़ा सा मैंने लिया है अदरक। इसमें आप धनिया भी डाल सकते हैं चॉप करके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटर काफ़ी थिक हो गया है। तो पहली रेसिपी के लिए मैं थोड़ा सा बैटर अलग निकाल रही हूँ क्योंकि इसका मैं बना रही हूँ डोसा। तो डोसा बनाने के लिए हमें इतना थिक बैटर नहीं चाहिए, तो इसमें मैंने ऐड किया है थोड़ा सा पानी और इसको स्मूथ कर देंगे। तो यहाँ पर जस्ट मैं आपको एक डोसा बनाकर दिखा रही हूँ, तो मैंने उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे बैटर ले लिया है। बाकी के बैटर को आप एज इट इज़ रख लें। इसमें मैंने डाली है थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा नमक, जो सेंधा नमक होता है। बस ये हमारा बैटर रेडी है। तवे को हल्का सा हीटअप करेंगे, हल्का सा मैंने घी लगाया है और अब इस पर फैला देंगे इस तरह से बैटर। मैंने इतना रनी रखा है कि ये खुद से ही स्प्रेड हो रहा है, तो बस इस तरह से आप फैला लें। बहुत ज़्यादा पतला करने की कोशिश नहीं करें, अदरवाइज़ ये फट जाता है। तो बस जितना आप मैनेज कर पाएँ उस हिसाब से आप इस बैटर को फैला लें और उतना ही बड़ा बनाएं, बहुत ज़्यादा बड़ा बनाने की ज़रूरत नहीं है। ये बैटर इतना क्रिस्पी बनता है इसका डोसा कि आप अमेज़ हो जाएंगे देख के कि इतना मोटा होने के बाद भी इतना क्रिस्पी है, क्योंकि इसके जो इंग्रेडिएंट हैं उसकी वजह से ये काफ़ी क्रिस्पी हो जाता है। जैसे ही आप देखेंगे थोड़ा सा ये कुक हो गया है इस तरह से, तो मैंने इसके ऊपर डाल दिया है घी और उसके बाद इसको मैं आपको फ्लिप करके दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छा कलर भी आया है और इसको दोनों तरफ से आप जितना क्रिस्प चाहते हैं उतना क्रिस्प सेक सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी सा ये डोसा बन गया है। इसे आप आलू की रसे वाली सब्जी या फिर सिर्फ चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। बाकी का जो बचा हुआ बैटर है उसमें भी मैं नमक और काली मिर्च ऐड कर दूंगी फ्लेवर के लिए। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे जो जिंजर हमने कट किया है, साथ ही चिली और जितनी भी ये लौकी है सारी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप यहाँ पे लौकी की क्वांटिटी थोड़ी कम भी कर सकते हैं। मुझे हर रेसिपी में वेजिटेबल थोड़ा ज़्यादा ही चाहिए होती हैं, तो मैंने यहाँ पे काफ़ी सारी लौकी डाली है। और अभी आपको दिख रहा है ये बैटर काफ़ी थिक, तो इसमें आप इस टाइम पानी डालने की गलती बिल्कुल नहीं करें, इसको ऐसे ही मिक्स करते रहें। अब आप देखिए ये मिक्सचर एकदम परफेक्ट हो गया है। तो नेक्स्ट रेसिपी हम बनाएंगे मिनी चीला। आप छोटे बड़े जिस साइज़ के भी पसंद करते हैं उस तरह से बना सकते हैं। तो यहाँ पर जस्ट आपने जितना बैटर लेना है उसको इस तरह से ले लें और हल्का हल्का प्रेस करेंगे तो ये बैटर अपने आप ही फैलता चला जाएगा। बैटर तो नहीं मैं इसे कहूँगी, एक तरह का मिक्सचर हो गया जिसमें लौकी काफ़ी सारी है, तो काफ़ी अच्छे से ये बनकर रेडी होते हैं। तो इस तरह से मैंने ये कर लिए हैं और थोड़ा सा इनको और प्रेस करूँगी तो ये थोड़े से फैल जाएंगे और पतले हो जाएंगे। पतले होने से ये जल्दी सिक जाएंगे। मोटे भी अच्छे लगते हैं बट उनको कुक होने में ज़्यादा टाइम लगेगा। तो बस यहाँ पर इस तरह से मैंने इनको फैला लिया है और अब हल्का सा घी साइड में डालूंगी जब ये हल्के से कुक हो जाते हैं और इनको हल्की आंच पे ही कुक करेंगे ताकि अच्छे से ये अंदर तक सिकें और सारी रॉनेस इनकी चली जाए। जब इस तरह से आप देखें साइड से ब्राउनिंग आनी शुरू हो गई है, फिर हम इन्हें फ्लिप कर देंगे और आप देखिए सब पर बहुत ही अच्छी सा कलर आ गया है। इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है, जस्ट थोड़ी सी ब्राउनिंग लाने के लिए आप थोड़ा सा घी यूज़ कर सकते हैं और अगर नहीं चाहते हैं तो आप बिना घी तेल के भी इसे बना सकते हैं।
इस तरह से ये यमी और हेल्दी से चीले हमारे रेडी हो गए हैं। सिक जाने के बाद आप इन्हें किसी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। काफ़ी डिलीशियस लगते हैं और सॉफ्ट भी रहते हैं। तीसरी रेसिपी अप्पे है, जो कि सेम बैटर से हम बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने अप्पे पैन हीटअप किया है और उसमें थोड़ा-थोड़ा मैं घी ऐड कर रही हूँ ताकि वो नीचे से चिपके नहीं। और अब जो हमारा बचा हुआ बैटर है उसको एज it is हमने इसमें इस तरह से वन स्पून भरकर डाल देना है और इस तरह से राउंड कर देंगे। इस तरह से ये सारी कैविटी हम फिल कर लेंगे और इसे लिड से कवर करके आप कुक करें ताकि मॉइस्चर रिटेन रहे और अच्छे से वो कुक हो जाते हैं। आप खुला भी कर सकते हैं बट उसमें ऊपर से वो उस तरह से कुक नहीं हो पाते हैं। तो आप जब भी इस तरह से अप्पे बनाएं तो उसके ऊपर कोई भी लिड ज़रूर रखें, आँच को धीमी कर दें तो बहुत ही अच्छे से ये कुक हो जाते हैं। थोड़ी देर बाद हम इन्हें चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी सी ब्राउनिंग नीचे आ गई है। तो जो भी आपने पहले डाला है उसको आप पहले चेक करें क्योंकि वो जल्दी कुक होगा। इसी तरह से सारे मैं फ्लिप कर दूंगी और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया गोल्डन कलर इनके ऊपर आया है। दोनों तरफ से जब ये अप्पे हमारे सिक जाएं तो बस ये रेसिपी हमारी बनकर रेडी है। ये तीनों ही रेसिपी ऐसी हैं जिन्हें आप टिफ़िन बॉक्स में पैक करके बाहर लेके जा सकते हैं, अपने ऑफिस लेके जाना है और बनाना काफ़ी आसान है। आप जस्ट ये प्रीमिक्स बनाकर रख लें और आपका काम बिल्कुल आसान हो जाएगा। जब भी आपको बनाना है आप आराम से बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी डिलीशियस से अप्पे रेडी हो गए हैं। तो ये थी मेरी तीसरी रेसिपी। तो चलिए अब देख लेते हैं किस तरह से बनाते हैं प्रीमिक्स। प्रीमिक्स बनाने के लिए मैंने वन टीस्पून लिया है जीरा, वन टीस्पून ही मैं इसमें ले रही हूँ काली मिर्च। तो ये मैंने काली मिर्च इसमें ऐड कर दी है और ये दोनों होल लिए हैं। साथ ही वन फोर्थ कप मैं ले रही हूँ साबुत दाना और हाफ कप ले रही हूँ सामक के चावल, जो समक के चावल होते हैं, इन्हें व्रत के चावल भी कहा जाता है। बस इन चार इंग्रेडिएंट से ये प्रीमिक्स बनने वाला है। यहाँ पर हम इनको अच्छे से ड्राई रोस्ट करेंगे ताकि ये अच्छे से क्रंची हो जाए। इसमें पहले से भी सेंधा नमक आप ऐड कर सकते हैं, बट मैं प्रेफर करती हूँ रेसिपी बनाते टाइम सेंधा नमक ऐड करना। तो यहाँ पर जस्ट इन इंग्रेडिएंट को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पर थोड़े से मैं डाल रही हूँ मूँगफली। मूँगफली से बहुत ही अच्छा बेस आता है और जो भी रेसिपी आप बनाते हैं उसमें मिलती है बाइंडिंग। तो आप इस टाइम पे मूंगफली रोस्ट करके ऐड कर सकते हैं, या नवरात्रों में हमारे पास मूंगफली का पाउडर तो बना ही रहता है, तो आप रेसिपी बनाते टाइम भी मूंगफली ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से इन सारी चीज़ों को अच्छे से मैंने रोस्ट किया और उसके बाद मैंने एक प्लेट पर इसको ठंडा किया है अच्छे से। जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद हम ग्राइंडिंग जार में इसे ले लेंगे और अच्छे से चर्न कर लेंगे। हमें इसका फ़ाइन पाउडर चाहिए क्योंकि अगर हम फ़ाइन नहीं बनाएंगे तो फिर डोसा उतना अच्छा नहीं बनेगा। तो आप यहाँ इस बात का ध्यान रखें कि आप इस मिक्सचर से क्या रेसिपी बनाने वाले हैं। अगर आपको सिर्फ अप्पे या चीले बनाने हैं तो थोड़ा सा मोटा रख सकते हैं, बट अगर डोसा बनाना है तो उसके लिए एकदम परफेक्टली फ़ाइन हमें चाहिए ये। तो इस तरह से ये प्रीमिक्स रेडी हो गया और इससे आप कई सारी और भी रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तीन तो मैंने आपके साथ शेयर की हैं, उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आएंगी।
ये प्रीमिक्स रेसिपी और इससे बनने वाली रेसिपीज़ अगर आपको पसंद आई हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना कमेंट ज़रूर शेयर करें। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.